नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Sansad TV में। मैं हूँ आपके साथ अमृता चौरसिया। संसद की लोक लेखा समिति यानी कि पीएसी ने अपनी स्थापना के 100 गरिमापूर्ण वर्ष पूरे कर लिए हैं। पीएसी के शताब्दी वर्ष के इस गौरवशाली अवसर पर संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में दो दिवसीय समारोह का आयोजन किया गया है। 4 और 5 दिसंबर को आयोजित होने वाले कार्यक्रम का आज पहला दिन है, जिसका शुभारंभ राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद अब से कुछ ही देर बाद करेंगे। कार्यक्रम में उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू, Lok Sabha अध्यक्ष Om Birla सहित कई गणमान्य लोगों की गरिमामयी उपस्थिति होगी। इस खास कार्यक्रम के मौके पर लोक लेखा समिति के शताब्दी वर्ष के मौके पर पीएसी के महत्व, इसकी कार्यशैली, इसकी सीमाएँ और इसकी प्रासंगिकता पर इन सभी अहम मुद्दों पर चर्चा करने के लिए मेरे साथ दो खास मेहमान मौजूद हैं। उनका तारुफ आपसे करवा दूँ। जगदम्बिका पाल सांसद Lok Sabha और वर्तमान लोक लेखा समिति के सदस्य हैं, जो कुछ ही देर बाद हमारे साथ जुड़ेंगे। स्टूडियो में इस वक्त जो मेरे साथ मौजूद हैं ज्ञानचंद गुप्ता जी, आप विधानसभा अध्यक्ष हैं हरियाणा विधानसभा के, साथ ही आप भूतपूर्व अध्यक्ष रहे हैं लोक लेखा समिति के। और इसके साथ ही लोक लेखा समिति के शताब्दी वर्ष के मौके पर संसद के केंद्रीय कक्ष में आयोजित कार्यक्रम से जुड़ा हर अपडेट आप तक पहुंचाने के लिए मेरे साथ जुड़े हैं मेरे सहयोगी संवाददाता पवन शर्मा, उनसे बातचीत करेंगे। साथ ही वरिष्ठ सहयोगी अखिलेश सुमन हमारे साथ जुड़े हैं, जिन पर आज और कल होने वाले कार्यक्रमों से जुड़ा हर अपडेट हम आप तक पहुंचाएँगे। तो आज की तारीख में पीएसी की प्रासंगिकता क्या है, पीएसी क्या है, उसकी भूमिका क्या है, उसकी संरचना क्या है, आइए सबसे पहले डाल लेते हैं इस पर एक नजर।
लोक लेखा समिति सबसे पुरानी संसदीय समिति है जो पहली बार 1921 में गठित की गई थी। समिति की उत्पत्ति गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 से जुड़ी है और डब्ल्यू एम हेली इसके पहले पदेन अध्यक्ष थे। आजादी के बाद लोक लेखा समिति एक संसदीय समिति बन गई जिसके पहले अध्यक्ष आर के षणमुखम चेट्टी थे। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से समिति के अध्यक्ष को Lok Sabha के 15 सदस्यों में से Lok Sabha अध्यक्ष द्वारा नियुक्त किया जाने लगा। वर्ष उन्नीस सौ चौवन-पचपन से Rajya Sabha के 7 सदस्यों को भी इसका सदस्य बनाया गया, जिससे इसकी कुल संख्या बढ़कर 22 हो गई। उन्नीस सौ सड़सठ में स्वतंत्र पार्टी के सदस्य एम आर मसानी को समिति का अध्यक्ष नियुक्त किया गया और तब से इस पद पर विपक्ष के सदस्य की नियुक्ति की परंपरा शुरू हुई।
इस शताब्दी वर्ष में कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी लोक लेखा समिति के प्रमुख हैं। आपकी जानकारी के लिए भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक सीएजी राष्ट्रपति के समक्ष तीन वार्षिक लेखा परीक्षा रिपोर्ट प्रस्तुत करते हैं, जो इसे भारतीय संसद के प्रत्येक सदन के समक्ष रखते हैं। लोक लेखा समिति इन रिपोर्ट्स की जाँच करती है। तो समिति का मुख्य कार्य सरकार के वित्तीय व्यय और करदाता के पैसों पर नजर रखना है। सरकार के भीतर पारदर्शिता और जवाबदेही सुनिश्चित करना है। साथ ही सिफारिशों के माध्यम से ये देखना है कि करदाताओं का धन सरकार के मार्फत सही जगह खर्च हो। अगर बीते दौर को देखें तो समिति ने तमाम महत्वपूर्ण विषयों का परीक्षण किया है, जैसे पहली Lok Sabha में हीराकुड बाँध परियोजना, दूसरी Lok Sabha में बजट अनुमान और वित्तीय नियंत्रण, चौथी Lok Sabha में Council of Scientific and Industrial Research, पांचवी Lok Sabha में पोलियो वायरस वैक्सीन का उत्पादन, सातवीं Lok Sabha में खादी और ग्राम उद्योग, दसवीं Lok Sabha में ग्रामीण क्षेत्रों में डाक सेवाएँ, चौदहवीं Lok Sabha में मैला ढोने वाले और उनके आश्रितों के लिए राष्ट्रीय मुक्ति और पुनर्वास योजना, पंद्रहवीं Lok Sabha में राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम का कार्यान्वयन, सोलहवीं Lok Sabha में प्रधानमंत्री स्वास्थ्य सुरक्षा योजना और सत्रहवीं Lok Sabha में पीएमईजीपी का कार्यान्वयन। कई महत्वपूर्ण शख्सियतें इस समिति से जुड़ी रह चुकी हैं, जिनमें प्रमुख हैं श्री आर वेंकटरमन, श्री चंद्रशेखर, श्री अटल बिहारी वाजपेयी, श्री पीवी नरसिम्हा राव, श्री इंद्र कुमार गुजराल, श्री के एस हेगड़े, श्री रवि राय, श्रीमती मीरा कुमार और श्रीमती सुमित्रा महाजन। समिति हानि, भ्रष्टाचार, अपव्यय, अक्षमता और निरर्थक व्यय जैसे मामलों पर पैनी नजर रखकर भारतीय लोकतांत्रिक व्यवस्था को लगातार सशक्त करने का काम कर रही है।
संसद की लोक लेखा समिति के 100 वर्ष पूरा होने के मौके पर आप देख रहे हैं यह खास कार्यक्रम और मेरे साथ ज्ञानचंद गुप्ता जी जुड़े हुए हैं। ज्ञानचंद जी, आप लोक लेखा समिति के पूर्व अध्यक्ष भी रहे हैं। चार साल तक लगातार आपने इस पद को सुशोभित किया है और बहुत ही महत्वपूर्ण और कह सकते हैं ऐतिहासिक दिन है आज 100 वर्ष पूरे होने के मौके पर लोक लेखा समिति के। सबसे पहले एक अध्यक्ष के तौर पर भी आपकी यादों और 100 वर्ष के इस पूरे सफर को आप कैसे समराइज करेंगे?
देखिए अमृता जी, लोक लेखा समिति, जिसके नाम में ही अकाउंट्स यानी लेखा जोखा, सरकार का लेखा जोखा, सरकार की कार्यशैली, सरकार के पास जो धन है, जो जनता का पैसा है, जनता के द्वारा टैक्सों के द्वारा दिया गया पैसा है, उस पैसे का व्यय किस प्रकार से सरकार के अधिकारी या सरकार कर रही है, या उस पैसे को किस प्रकार से बचाया जा सकता है, कहीं अपव्यय तो नहीं हो रहा, इन सभी चीज़ों पर नज़र रखने के लिए संविधान के अंदर एक लोक लेखा समिति का गठन किया गया।
जी। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
और मैं ये समझता हूँ ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण कमेटी है, जिस कमेटी के माध्यम से मैं समझता हूँ पूरी सरकार की कार्यशैली के ऊपर नज़र रखी जा सकती है।
हम्म। जी।
कहाँ-कहाँ सरकार या सरकार में लगे हुए अधिकारी किस प्रकार से जनता के पैसे का सदुपयोग करते हैं, उसके लिए क्या मार्गदर्शन है, कहीं दुरुपयोग यदि हो रहा है तो उसको कैसे हम रोक सकते हैं और उस जनता की गाढ़ी कमाई को हम ठीक ढंग से योजनाओं के लिए, अच्छी योजनाओं के लिए कैसे हम उसको व्यय कर सकते हैं, ये लोक लेखा, लोक लेखा समिति की सिफारिशों के अंदर आता है।
हम्म। हम्म। जी। जी।
और लोक लेखा समिति समय-समय पर, वैसे तो जो संसद के अंदर भी लोक लेखा समिति का गठन हुआ है, विधानसभाओं के अंदर भी लोक लेखा समिति का गठन किया जाता है। और वो लोक लेखा समिति का गठन जो हमारी विधानसभा है, विधानसभा के अंदर चयनित सदस्यों के द्वारा वहाँ पर विधानसभा के अंदर चयन होता है, उसके बाद इसका गठन होता है।
हम्म। जी।
लेकिन अक्सर ये देखा गया है कि विधानसभा के सभी सदस्य जो हैं वो स्पीकर को ऑथराइज कर देते हैं कि आप बल, संख्या बल के अनुसार, संख्या जो विपक्ष की संख्या है, सत्ता पक्ष की संख्या है, उसके, अ, संख्या के जो उनका कॉन्स्टिट्यूशन है, जितने लोग उसके अंदर संख्या बल है, उसके आधार पर इस लोक लेखा समिति का गठन किया जाता है और उसमें फिर एक चेयरमैन भी नियुक्त किया जाता है।
जी। जी।
और मैं समझता हूँ कि इसकी जो कार्यवाही है, हर हफ्ते या हफ्ते में दो दिन या लगातार कई बार तीन-तीन दिन, चार-चार दिन लोक लेखा समिति बैठती है।
हम्म। जी, जी।
और लोक लेखा समिति मैं समझता हूँ कि जो विधानसभा की बाकी सभी समितियों हैं, वैसे तो सभी समितियां जो विधानसभा के अंदर गठित की जाती हैं वो बहुत इम्पोर्टेंट हैं, लेकिन लोक लेखा समिति का एक अपना महत्व है, क्योंकि लोक लेखा समिति ने जो अकाउंट्स, जो फंड्स, जो बजट विधानसभा ने सरकार को दिया है।
जी।
विधानसभा में अप्रूव होने के पश्चात बजट जो है वो सरकार को मिलता है और सरकार उस बजट के अनुसार जिस जिस मद का बजट जिस जिस जितना पैसा दिया हुआ है, क्या वो डिपार्टमेंट या वो सरकार का मद उसमें उतना ही पैसा खर्च कर रहा है या उससे कहीं ज़्यादा तो नहीं खर्च कर रहा।
जी। हम्म। बिल्कुल।
इस प्रकार से ये लोक लेखा समिति जो है सरकार की कारगुजारी के ऊपर, सरकार की कार्यशैली के ऊपर और जनता की गाड़ी कमाई का जो पैसा है वो पैसा अपव्यय ना हो, उसका लेखा जोखा, उसके लिए लेखा समिति का गठन।
बिल्कुल। उसका जो लेखा जोखा है, बिल्कुल एक अहम ज़िम्मेदारी, एक अहम ज़िम्मेदारी का एहसास कराती है ये समिति। और आपसे आगे भी चर्चा करेंगे। आ, हमारे संवाददाता जो कि संसद भवन परिसर से जुड़े हुए हैं, पवन शर्मा और अखिलेश सुमन, उनका रुख कर लेते हैं। पवन, सबसे पहले मैं आपका रुख करना चाहूंगी। आज हम लोक लेखा समिति के 100 वर्ष पूरा होने के मौके पर एकत्रित हुए हैं। एक भव्य कार्यक्रम संसद भवन के सेंट्रल हॉल में आज होना भी है। आ, पवन, सबसे पहले अगर इस 100 वर्ष के लोक लेखा समिति के इतिहास को देखें, इसके माइलस्टोन की अगर हम बात करें तो आज किस तरह की विचार आपके मन में भी आ रहे हैं? एक महत्वपूर्ण दिन है आज 100 वर्ष के मौके पर।
अमृता, किसी भी संस्थान की बात हो या समिति की बात हो, उसके अगर 100 साल का कार्यकाल है तो ये बहुत बड़ी बात है। और जहाँ तक लोक लेखा समिति की बात है तो इसका योगदान रहा है भारत के विकास में। जाहिर तौर पे ये ऑडिट से जुड़ी हुई समिति है तो इसका योगदान, और संसद से जुड़ी हुई समिति है तो 100 वर्षों का इसका लंबा कार्यकाल है और योगदान देश में रहा है, इस बड़ी बात है। और हम उसके 100 वर्ष शताब्दी वर्ष समारोह हम उसका मना रहे हैं। जहाँ तक इतिहास की बात करें तो 1921 में जब ब्रिटिश काल में मोंटेग्यू और चेम्सफोर्ड सुधार हुए थे हमारे देश में, तो इसमें उसी ब्रिटिश काल में जब हुए थे तो उस वक्त 1921 में इसकी स्थापना हुई थी इस, इस समिति की। उसके बाद जो काउंसिल के सदस्य थे वो उसके अध्यक्ष हुआ करते थे और ये सिलसिला उन्नीस सौ उनचास तक चलता रहा। उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ, उसके बाद हमारा संविधान भी आया। 26 जनवरी 1950 को जब संविधान लागू हुआ तो अलग से ये समिति का गठन हुआ, लोक लेखा समिति का अलग से गठन हुआ। और उसके बाद जो है इसमें जो Lok Sabha सदस्य, चयनित सदस्य आया करते थे, उन्हीं में से सत्ता पक्ष के ही वही इसके अध्यक्ष हुआ करते थे। उन्नीस सौ चौवन और पचपन तक की बात करें तो लोक लेखा समिति में सिर्फ 15 सदस्य हुआ करते थे। वर्तमान में ये सदस्य संख्या जो है 22 है। ये जो है उन्नीस सौ चौवन और पचपन में इसमें 7 सदस्य और जोड़े गए, तो कुल जो संख्या है वो 15 से बढ़कर इसकी 22 होगी सदस्यों की संख्या। और उन्नीस सौ सतासठ के बाद से, उन्नीस सौ सतासठ के बाद से जो भी सत्ता है, सत्तारूढ़ सरकार है, जो विपक्ष का नेता है, एलओपी है, वो जो है इस लोक लेखा समिति के जो है विपक्ष की तरफ से लोक लेखा समिति के अध्यक्ष चयनित होते रहे हैं। ये परंपरा जो उन्नीस सौ सतासठ से चल रही है। इसमें 22 सदस्य होते हैं अमृता, इसमें पंद्रह सदस्य जो है वो Lok Sabha से होते हैं और सात सदस्य जो है Rajya Sabha से आते हैं। और ये समिति जो है सबसे महत्वपूर्ण समिति है क्योंकि जो खर्च होता है सरकार की तरफ से खर्च होता है उस पर ये पारखी नज़र रखती हैं। जो Comptroller and Auditor General of India है, सीएजी कैग है, वो हर वर्ष जो है रिपोर्ट देती रहती हैं इस पीएसी को और वो खर्चों पे जो है इस पे नज़र रखती है। जहाँ तक बड़ी बात है, तीन बड़ी बातें हैं जिस पे पीएसी खास नज़र रखी है। एक है कि क्या जो सरकार द्वारा खर्च हो रहा है उसमें भ्रष्टाचार तो नहीं हो रहा है, एक एक इस पे ये पीएसी नज़र रखती है। दूसरा कि अपव्यय तो नहीं हो रहा है, ऐसा तो नहीं है कि खर्च ज़्यादा हो गया है और कुछ जो ज़रूरी चीज़ें नहीं है उस पर खर्च हो रहा है, उस पर भी ये नज़र रखती है। साथ में ये भी देखते हैं कि मितव्ययता हो रही है क्या, क्या ज़्यादा एलोकेशन तो नहीं हो गई है, ये खर्च जो है कम में हो, अच्छे से हो, क्योंकि जो टैक्स पेयर का पैसा है वो सही विकास देश के कार्यों में लगे, ये सुनिश्चित करना पीएसी का काम रहता है। अमृता।
बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियां आपने हमारे साथ साझा की हैं और 1921 से 2021 तक का 100 वर्ष का ये सफ़र अपने आप में कई माइलस्टोन स्थापित करता हुआ और आज इस बार हम शताब्दी वर्ष मना रहे हैं। बेहद खास मेहमान जगदम्बिका पाल, सांसद Lok Sabha और वर्तमान लोक लेखा समिति के आप सदस्य भी हैं, हमारे साथ जुड़ चुके हैं, स्टूडियो में मौजूद हैं। सर, बहुत स्वागत है आपका Sansad TV में। सर, आप लोक लेखा समिति के वर्तमान सदस्य भी हैं और आज हम 100 वर्ष पूरे कर रहे हैं। कितना ऐतिहासिक ये लम्हा है, ये क्षण है। मैं सबसे पहले तो चाहूँगी कि इस 100 वर्ष के मौके पर लोक लेखा समिति का जो महत्व है, इसकी जो प्रासंगिकता है, उसको आप रेखांकित करें।
तो सबसे पहले भारत की लोक लेखा समिति संविधान के पहले जिस तरह से अभी उल्लेख हुआ कि 1921 में इसका गठन हुआ और आज 100 वर्ष की यात्रा पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में कर रही है और जो इसके रोल था, इसका दायित्व था, उसमें कहीं ना कहीं इसकी भूमिका हमेशा एक महत्वपूर्ण रही।
जी। हम्म। जी। हम्म।
और मैं तो कह सकता हूँ कि ये दुनिया में अगर भारत के आज लोकतांत्रिक मूल्यों की और लोकतंत्र की जड़ें गहरी हुई हैं तो उसमें एक कहीं ना कहीं हमारी इस पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका है।
जी। हम्म। हम्म।
जहाँ तक आपने कहा कि ये सबसे पुरानी एक अस्थायी समिति है, जब ये एक तरह से सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली थी तभी इसका गठन किया गया।
हम्म। जी। हम्म।
तो इससे साफ है कि अगर कोई सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली हो या भारत की Parliament हो, किसी भी मंत्रालयों को कोई बजट उस सदन से एलोकेट करते हैं, क्योंकि बिना सदन के अप्रूवल के एक पैसे के व्यय नहीं हो सकता, लेकिन उन मंत्रालयों के द्वारा जिस कार्य के लिए, जिन योजनाओं के लिए या जिस उद्देश्य के लिए वो पैसा दिया गया, वो पैसा उसी में खर्च हुआ या उस पैसे का कहीं दुरुपयोग हुआ, ये सबसे बड़ी भूमिका है।
जी। जी। हम्म।
तो एक तरह से लेखा परीक्षण करने का काम करती है। और इसका आधार क्या होता है? आधार होता है कैग, जिसका अभी उल्लेख पवन शर्मा ने किया कि जो controller and auditor general of India है, वो सारे विभाग के जो मंत्रालयों के बजट होते हैं उस पर वो करते हैं अपना ऑडिट का काम।
जी। हम्म।
और जब उनको लगता है कि कहीं डाइवर्जन हुआ है, कोई डिविएशन हुआ है या कहीं अधिक खर्च हो गया, तो उस पर वो पैरा ऑडिट बनाते हैं।
जी। हम्म।
और फिर जब भारत की Parliament में उसको प्रस्तुत किया जाता है और स्पीकर, ऑनरेबल स्पीकर उसको पीएसी कमेटी को रेफ़र करते हैं, तो Public Accounts Committee की भूमिका हो जाती है।
हम्म। ठीक है।
जैसा उल्लेख ये किया गया कि उन्नीस सौ सड़सठ तक इसका रूलिंग पार्टी का अध्यक्ष होता। आज तो पूरी दुनिया के सामने संदेश है कि अगर सरकार में ये पैसा खर्च विभिन्न मंत्रालय कर रहा है तो उस पर चेक एंड बैलेंस करने का काम इस भारत की Parliament ने उसके नेता के रूप में, विपक्ष के या प्रतिपक्ष के नेता के रूप में उसके चेयरमैन की जिम्मेदारी दी है।
हम्म।
तो इससे एक तो साफ है कि सरकार की नीयत या इस हमारे संविधान की या हमारे स्पीकर की कि कम से कम भारत के टैक्स पेयर का एक एक पैसे का सदुपयोग हो और जिस मद के लिए देश के चुने हुए जनप्रतिनिधियों ने उसको आवंटित किया हो उस दिशा में खर्च हो।
हम्म। बिल्कुल।
और आज वो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी सौ साल पूरे कर रहे हैं और जिस तरह से देश के सभी राज्यों के स्पीकर्स, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के मेंबर, दूसरे देश के भी पीएसी के चेयरमैन, तो ये अगले आगे के लिए भी रोड मैप स्थापित करने जा रहा है।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
ऐसा नहीं कि हम एक कोई ये साल सौ साल की कोई एक सेंट्रनी मंगा मना रहे हैं, कोई गेट टुगेदर या केवल सोविनियर, बल्कि जो हमने किया है चार चार थीमेटिक सेशंस भी हैं, उन चारों सेशंस में मतलब इसका रोल, इसका इम्पैक्ट, इसका ऑब्जेक्ट जो था उस पर भी मूल्यांकन होगी और फिर जो रिपोर्ट्स के आधार पे जो हम कंक्लूजन ड्रा करेंगे वो निश्चित तौर से पीएससी के लिए भी एक होगा और देश के अन्य राज्यों के लिए।
जी। जी। बिल्कुल।
और स्वाभाविक है कि आज अब हम कह सकते हैं कि पहले लोग ब्रिटिश Parliament से हम ड्राइव करते थे अपने कॉन्स्टिट्यूशन को या यूएस की मानी जाती थी कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन आज दुनिया में भारत में के भी अपने इस लोकतंत्र की और भारत की Parliament की प्रोसीडिंग्स की और भारत के इन चीज़ों की एक अनुसरण किया जा रहा है।
हम्म। का अनुसरण किया जा रहा है।
तो अपने आप में मुझे लगता है हम सब सौभाग्यशाली हैं कि अगर शताब्दी वर्ष है तो हम इस Lok Sabha के सदस्य भी हैं और इस शताब्दी इस लोकलेखा समिति के भी सदस्य हैं।
जी जी। जी बिल्कुल बिल्कुल। सदस्य भी हैं। जी।
और जब मुरली मनोहर जोशी जी थे इसके चेयरमैन तब भी मैं इसका सदस्य था।
जी।
तो मुझे तो सौभाग्य से इसमें कई बार इसका सदस्य रहने का मौका मिला है और मैं महसूस कर सकता हूँ कि इस पर हम लोगों की एक बड़ी भूमिका होती है संसद सदस्यों की, क्योंकि जिस तरह से पैरा ऑडिट आता है, एविडेंसेज होते हैं मंत्रालयों के, जब तक उसको एड्रेस नहीं कर लेते हैं तब तक हम उस पर लगातार एविडेंस करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो एक तरह से कितना बड़ा रोल है कि आज वो एग्जीक्यूटिव जो है, कार्यपालिका है जिनको कहते हैं, जो व्यय करने की जिनकी जिम्मेदारी है, वो अकाउंटेबल है।
जी। जी।
सीधे Parliament में अकाउंटेबल नहीं हो पाती।
बिल्कुल।
Parliament में जवाब तो मंत्री देता है अपने मंत्रियों को, लेकिन इस कमेटी के सामने जिन्होंने खर्च किया है वो इस कमेटी में आते हैं। और कमेटी में इसका जो कंपोजिशन है, कंपोजिशन है उसमें न केवल ट्रेजरी बेंचेज के, ट्रेजरी बेंचेज के हैं, प्रोपोर्शनेट सभी पार्टियों का प्रतिनिधित्व है।
जी। जी, बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल। बहुत ही महत्वपूर्ण बातें आपने रखी सर।
और पार्टी के अंदर, हाँ, और पार्टी के उस कमेटी के अंदर कभी भी पार्टी लाइन पे कोई डिस्कशन नहीं होता।
जी।
ये एक बड़ी भारत की पार्लियामेंट्री कमिटीज़ की जो स्टैंडिंग कमिटीज़ हैं या ये अस्थायी समितियां हैं, चाहे पीएसी हो, पीएसयू हो या एस्टिमेट कमेटी हो, ये तीन अस्थायी समितियां हैं।
बिल्कुल। ठीक है। जी। बिल्कुल सर, आपके पास मैं लौटूंगी और महत्वपूर्ण बातों का जिक्र आपने किया। ज्ञानचंद गुप्ता जी, आपका रुख करूंगी और हमारी लोकतांत्रिक व्यवस्था में, संसदीय व्यवस्था में जो लोक लेखा समिति है उसकी कितनी बड़ी भूमिका है, कितना बड़ा इम्पैक्ट है और जो 100 साल के इतिहास में माइलस्टोन रहे हैं, मैं चाहूंगी आप उसका भी जिक्र करें।
नहीं, देखिए अमृता जी, जैसा अभी आदरणीय जगदम्बिका पाल जी ने बताया कि ये सौ साल का जो हमारा सफ़र है 1921 से लेकर के 2021 तक, आज हम जब 100 साल पूरे कर रहे हैं तो सभी कमेटियों को और विशेष तौर पर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के बारे में एक तो इस प्रकार का आयोजन करना कि जहां हम बैठ कर के अपने 100 साल के कार्यकाल की समीक्षा कर सकें, क्या-क्या इन लोक लेखा समितियों के कार्य करते हुए क्या-क्या चेयरमैन्स को या मेंबर्स को किस प्रकार से कुछ दिक्कतें आती हैं, किस प्रकार से फेस करना पड़ता है।
हम्म। जी। जी।
कई बार ये देखने में आया है कि जो कार्यपालिका है, जो ब्यूरोक्रेसी है, वो पीएसी की सिफारिशों को बड़ी गंभीरता से नहीं लेती, उनके ऊपर जो उनकी सिफारिशें हैं उसके ऊपर वो अमल नहीं करती।
जी। हम्म।
इस प्रकार के भी वाकयात हमारे सामने आए हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि आज जब हम समीक्षा करने के लिए दो दिन के लिए यहाँ बैठे हैं तो इसके लिए ये भी समीक्षा करने की आवश्यकता है कि पीएसी को टूथलेस ना होने दिया जाए।
जी।
अगर कहीं पर कोई भी कार्यपालिका का अधिकारी है, जानबूझकर वो कमेटी की सिफारिशों को लागू नहीं करता या उसकी अवहेलना करता है, तो मेरा ये मत है कि कोई ना कोई ऐसी व्यवस्था होनी चाहिए ताकि उसकी जवाबदेही हो।
हम्म। जी। बिल्कुल।
का जो पीएसी है, पीएसी के अंदर कोई भी कमेटी है, उसके अंदर जो मेंबर हैं रात को बैठ कर के, सुबह बैठ कर के, समय लगा करके जो पैरे का स्टडी करते हैं कि जो हमारा कैग ने पैरा भेजा है उसके अंदर क्या क्या खामियां हैं उसने दर्शाई हैं, और वो उसके बाद हम स्क्रूटनी करते हैं।
हम्म।
स्क्रूटनी करने के पश्चात ओरल होता है। ओरल के अंदर जाकर के जब हम अधिकारियों से बातचीत करते हैं और अधिकारियों को निष्कर्ष पर पहुंचने के बाद जब हम कुछ दिशा निर्देश देते हैं, तो मेरा ये मत है कि वो पीएसी की जो सिफारिशें हैं पूर्णतः उसके ऊपर लागू होनी चाहिए।
जी।
जो भी कोई आदेश या कोई भी निर्देश लोक लेखा समिति ने अधिकारियों को दिया है उसकी पालना होनी चाहिए। लेकिन आज अक्सर देखने में आया है, क्योंकि आज कार्यपालिका, मैं ये कह सकता हूँ कि आज कार्यपालिका जो है वो जो हमारी ये जो अपनी विधायिका है इसके ऊपर ज़्यादा हावी होने का प्रयास कर रही है, और उसको ये जो कमेटी है, पीएसी कमेटी या जो अन्य कमेटियां हैं या इनके जो सदस्य हैं, मैं समझता हूं कि ये उनकी विशेष जिम्मेवारी है कि जो जिम्मेवारी संविधान के माध्यम से या अकाउंट्स कमेटी के जो हमारा नियम बने हुए हैं उनको सौंपी गई है, उनको पालन करने के लिए दृढ़ता से उसके ऊपर कार्रवाई करें।
जी। हम्म। ठीक है। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल सर, आपने जो बातें की कही ज्ञानचंद गुप्ता जी, आपके ही इस जवाब से मेरा जो सवाल है अगला जगदम्बिका पाल जी आपसे कि सरकार के वित्तीय व्यय और करदाता के पैसों पर नजर रखना, सरकार के भीतर पारदर्शिता, जवाबदेही सुनिश्चित करना, सिफारिशों के माध्यम से ये देखना कि करदाताओं का जो धन है वो सरकार के मार्फत से सही जगह पे खर्च हो, लोक लेखा समिति की सारी जो शक्तियां हैं वो आप दोनों ने ही गिनाई, लेकिन इस सारे महत्वपूर्ण काम के बाद भी सर मेरा सवाल आपसे ये है कि कुछ सीमाएं भी हैं समिति के ऊपर, उनकी सिफारिशों को जैसा कि आप भी कह रहे थे ज्ञानचंद गुप्ता जी की वैसे ही मान लेना या ना मान लेना, या सिफारिशें किस हद तक मानी गई हैं, तो ये सीमाएं क्या हैं और क्या आपको लगता है कि अब समय आ चुका है कम से कम सौ वर्ष के बाद कि अब हमें कुछ परिवर्तन किए जाने की आवश्यकता है ताकि इसकी शक्तियों को और बढ़ाया जाए?
मेरे
नहीं, देखिए, महत्वपूर्ण सवाल है कि अगर पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है, कैग की रिपोर्ट्स पे हम उसकी ऑडिट करते हैं तो उनकी सिफारिशों को तकनीकी रूप से तो जो ज्ञानचंद जी कह रहे हैं वो बात है, लेकिन ऐसा भी नहीं कि ये कमेटी की पावर टीथलेस है।
जी।
जब हम सिफारिशें करते हैं तो उस सिफारिशों पे फिर सरकार या मंत्रालय फिर उन सिफारिशों को कितना स्वीकार किया और फिर एक्शन टेकन रिपोर्ट वो देती है और एक्शन टेकन रिपोर्ट्स की भी हम समीक्षा कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। ठीक है। हम्म।
उस एक्शन टेकन रिपोर्ट्स के आधार पर भी हम लोगों को फिर से एविडेंस के लिए बुला सकते हैं कि अभी यह समिति सेटिस्फाइड नहीं है आपके जवाब से।
उस आधार पे इतना ही नहीं है, इस समिति के पास ये भी अधिकार है कि उन एक्शन टेकन रिपोर्ट्स के आधार पे अगर समिति इस निष्कर्ष पे पहुंचती है कि इसकी आगे प्रशासनिक जांच या इसकी जांच करने की आवश्यकता है कि जिसमें कोई वित्तीय अनियमितताएं हैं, तो जांच करने की भी अनुशंसा कर सकती है।
हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का एक इस तरह का है अधिकार कि जिसके प्रति निश्चित तौर से सभी विभाग के मंत्रालय या चाहे हो, जिनको भी जनता का या पब्लिक एक्सचेकर का पैसा मिला हुआ है, जिन उद्देश्य के लिए मिला है, जिस कार्य के लिए मिला है, उस कार्य में उन्होंने सही ढंग से खर्च किया कि नहीं किया।
ठीक है। हम्म। हम्म। जी।
जहाँ तक ये बात है कि आज आपने देखा होगा कि पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की जो सिफारिशें होती है उसमें मैं एक चीज़ मानता हूँ कि इतना ज़्यादा जैसे सीएजी होता है वो ऑडिट पैरा ऑडिट बनाता है, लेकिन वो माने किसी इशू को तीन साल पहले का बनाया, चार साल पहले का बनाया, तो जैसे एक चीज़ होती है कि जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड, थोड़ा सा इसको एक टाइम बाउंड हम करें कि किस तरीके से अगर कोई विषय है करंट तो उस करंट विषय को फिर हम उसी समय लें जैसे आए।
ठीक है। हम्म। जी। बिल्कुल।
लेकिन काम की पीएसी कमेटी के सामने इतने पैरा ऑडिट्स हैं कि सब्जेक्ट सिलेक्शन जब होता है पूरे साल हम मीटिंग करते हैं, Parliament भी चलती है, एविडेंसेज लेते हैं, लेकिन आप यकीन कर लीजिए बहुत कठिनाइयाँ कि हम चाह करके भी, हम सब कमेटी बनाए, हमने तीन सब कमेटीज बनाई है इस पीएसी में, वो अलग अलग काम कर रही, लेकिन तब भी इतने ज़्यादा हमारे सामने काम है कि उन कामों को हम नहीं पूरा कर पाते।
हम्म। ठीक है।
इस पे आगे विचार करना होगा कि आखिर
बिल्कुल सर, इस वर्कलोड का रास्ता कहीं ना कहीं निकालना होगा और इस पर भी चर्चा की ज़रूरत है।
हाँ नहीं, लेकिन आप ये भी तो देखिए कि आप चाहे उन्नीस सौ अट्ठावन याद करिए, जब जवाहरलाल नेहरू थे, उस समय एलआईसी में एक निवेश हुआ, इन्वेस्टमेंट हुआ, काफ़ी विवादित हुआ।
ठीक है। हम्म। हम्म। जी।
उस समय के वित्त मंत्री टी टी कृष्णामाचारी को इस्तीफा देना पड़ा।
इस्तीफा देना पड़ा, बिल्कुल।
और उसी तरीके से आपने टू जी का देखा होगा तो उसके कितने बड़े राजनीतिक परिणाम हुए।
हम्म। जी।
तो ऐसा नहीं, पीएसी की भूमिका कहीं ना कहीं अपने गठन के कार्यकाल से 1919 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के एक्ट से बना बना 21 में जाकर के, लेकिन 1919 में भी जिस समय लोगों ने सोचा कि ये बहुत ज़रूरी है चेक एंड बैलेंस का, और वो अस्थायी समिति का रोल कहीं ना कहीं दिन ब दिन आज भी मजबूत होता जा रहा है। सरकार भी खुद प्रधानमंत्री कहते हैं इन समितियों में लोग जाएं, इन समितियों में माननीय सदस्य लोग अपनी जिम्मेदारी और अपनी जवाबदेही, जैसा ज्ञानचंद जी कह रहे हैं कि जिस तरह से आता है, वाकई कितना पढ़ना पड़ता है, कितना होमवर्क करना पड़ता है जो कैग अपनी पैरा ऑडिट बनाती है, फिर उसमें से आप क्वेश्चन आए तैयार करते हैं, फिर आप उनसे एविडेंस लेते हैं।
जी। बिल्कुल।
तो इसलिए इस समिति की भूमिका में तो कोई दो राय नहीं है कि एक महत्वपूर्ण भूमिका देश के 135 करोड़ के लोगों के लिए वॉच डॉग, वॉच डॉग की तरह से देश की जनता के पैसे के वॉच डॉग के रूप में ये आपके चुने हुए जनप्रतिनिधित्व करते हैं।
के प्रति है, जवाबदेही है बहुत बड़ी, बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। ज्ञानचंद गुप्ता जी, आपसे मेरा अगला सवाल यह है कि देश के फिस्कल मैनेजमेंट में लोक लेखा समिति का रोल क्या है, किस तरीके से आप इसको देखते हैं?
नहीं, देखिए, मैं समझता हूँ कि देश की जो आर्थिक व्यवस्था है उसको मजबूत करने में, उस अर्थव्यवस्था को ठीक करने में लोक लेखा समिति का एक बहुत महत्वपूर्ण रोल है, क्योंकि जो भी पैसा हमारे पास टैक्सों के माध्यम से, टैक्स पेयर के माध्यम से सरकार के पास आ रहा है, उसी के आधार पर हमारी अर्थव्यवस्था जो है आगे चलती है।
हम्म।
हम कितना पैसा इकट्ठा कर पा रहे हैं, कितना पैसा हम कहाँ खर्च कर रहे हैं, ये लोक लेखा समिति का देखने का दायित्व है।
जी।
और जैसा मैंने, मेरी एक इसमें और भी राय है, जैसे कैग है, वो कैग के ज़िम्मे सभी जो डिपार्टमेंट्स हैं उनको ऑडिट करने का जिम्मा है।
जी।
वो कैग जो है कई बार कुछ डिपार्टमेंट्स को छोड़ करके अगले डिपार्ट अगले साल दूसरे डिपार्टमेंट्स, और वो सभी डिपार्टमेंट्स को ऑडिट पूरी तरह नहीं करते। मेरा ये सुझाव है कि क्या हम कैग को और मजबूत करके सभी डिपार्टमेंट्स के ऊपर ये कैग की व्यवस्था जो उनकी जो ऑडिट है वो लागू हो, और जो वो ऑडिट भी होता है वो कई बार क्या होता है कि एक समिति कार्य एक एक साल के अंदर कहीं हम बैकलॉग हो गया।
हम्म।
हमारे पास ऐसे ऐसे भी उदाहरण हैं कि जो 40 साल 35 साल के पहले पैरे जो हैं वो अभी भी अनसॉल्व हैं, बकाया हैं। वो कहीं ना कहीं हमें जब हम कार्य शुरू करते हैं तो ये समय आता है कि पहले पैरे पहले किए जाएं। अब हमने अपने यहाँ एक व्यवस्था की है कि एक साल का जो करंट जो पिछला साल गया है, जिसको हमारी विधानसभा ने हमें भेज दिया है, पीएसी को दे दिया है, उसको एक साल को करंट को लिया जाए और एक साल जो पिछला है लास्ट वो लिया जाए।
जी। जी सर। जी।
क्योंकि अक्सर देखने में आया है कि जब हम पैरा को स्क्रूटनाइज करते हैं और उसके अंदर जो अधिकारी जिम्मेवार होते हैं वो उस समय तक रिटायर हो गए होते हैं, वो उनके वो, वो उसकी कोई जिम्मेवारी बचती नहीं है।
हम्म। जी।
अगर हम इसकी व्यवस्था को जो करंट है, जिन लोगों की जिम्मेवारी है या जो कुछ अधिकारी इसके लिए जिम्मेवार है, जहाँ पर भी कोई गलती किसी ने की है, अगर हम उसको पकड़ना चाहते हैं, सॉल्व करना चाहते हैं, कोई हमें किसी को दंड देने की हमारी अभिप्राय नहीं है।
जी। ठीक है।
हमारा ये है कि व्यवस्था जो है उसको कैसे ठीक किया जाए, व्यवस्था के नाते अधिकारियों की जिम्मेवारी जो उसका एहसास उनको कैसे कराया जाए, ये मैं समझता हूँ कि अति बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म। बिल्कुल, ये सुनिश्चित करना बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ही महत्वपूर्ण आप दोनों खास मेहमानों ने कही। और चूंकि कार्यक्रम जो है लोक लेखा समिति का आज उसका शुभारंभ और पहला दिन है, आप दोनों को उस कार्यक्रम में शरीक भी होना है, संसद भवन परिसर में जाना है। आ, तो आप लोगों ने जो बातें की, जो महत्वपूर्ण बातें भूमिका को लेकर, रोल को लेकर, सौ वर्षों के इतिहास के माइलस्टोन को लेकर और इसके में कुछ परिवर्तन या शक्तियों में कुछ इजाफा करने की आवश्यकता को लेकर बेहद महत्वपूर्ण बातें थीं। आप दोनों खास मेहमानों का बहुत शुक्रिया।
तो आप दोनों अब विदा लेंगे स्टूडियो से, और लेकिन हमारे साथ इस कार्यक्रम पर हमारे जो दो सहयोगी हैं, वरिष्ठ सहयोगी अखिलेश सुमन और संवाददाता पवन हमारे साथ लगातार जुड़े हुए हैं संसद भवन परिसर से।
बहुत बहुत धन्यवाद।
उनसे हम पल पल का अपडेट इस कार्यक्रम से जुड़ा लेते रहेंगे। फिलहाल यहाँ पर रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।
नेशनल लीगल सर्विस अथॉरिटी, इसका क्या काम है?
जिस किसी को न्याय की ज़रूरत हो तो उस आदमी को पैसे की वजह से उससे वंचित नहीं होना चाहिए।
जो पढ़े लिखे नहीं हैं उन लोगों तक आप रीच आउट कैसे करेंगे?
वर्ड टू माउथ पब्लिसिटी से। और हमारे जो प्रोग्राम्स होते हैं वो उसमें ऑडियो विजुअल भी होते हैं। माध्यम कोई भी हो, अल्टीमेट गोल ये है कि हर आदमी को हर जो भी होगा नागरिक को मालूम होना चाहिए।
क्या वाकई पूर्वोत्तर के राज्य के लिए देश की राजधानी दिल्ली अब दूर नहीं रही?
गुवाहाटी डेवलपमेंट हो रहा है, लेकिन असम का जो बाकी हिस्सा है उस पर ओवरऑल डेवलपमेंट नहीं हो रहा है।
After 2014 the infrastructure, road infrastructure बोलिए या रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर बोलिए, ब्रॉड गेज बेटर हुआ है।
इस रीजन में तीन डिस्ट्रिक्ट है, लेकिन सिर्फ थोड़ा बहुत, नॉट अप टू मार्क, थोड़ा बहुत जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है वो सिलचर में है।
साल के आठ महीने तक पानी रहता है, तो एक बच्चा आठ महीना स्कूल नहीं जा पाता है।
ओके।
बाकी जो चार महीना रहता है बाहर से टीचर लोग जाके वहाँ पे स्कूल सेटअप करते हैं।
ओके।
No force can stop the change whose time has come. An emerging global power in a fast-changing geopolitical environment. With a goal to modernize, to showcase our defenders who are always battle ready. Watch our special presentations featuring India's defense forces and their capabilities in The Defenders, only on Sansad TV.
संसद के कामकाज का पूरा ब्यौरा।
सर्वदलीय बैठक के अंदर भी
Lok Sabha और Rajya Sabha के एजेंडे पर विस्तार से नजर। संसदीय समितियों की रिपोर्ट्स, प्रश्नकाल के सवाल,
प्रश्न संख्या वन
विधेयकों के मायने, चर्चा के मुद्दे, सत्ता पक्ष और विपक्ष की रणनीति का हर अपडेट देखिए संसद में आज सुबह 10 बजे Sansad TV पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं खास कार्यक्रम लोक लेखा समिति के 100 वर्ष पूरा होने के मौके पर और संसद भवन परिसर से मेरे वरिष्ठ सहयोगी अखिलेश सुमन मेरे साथ जुड़े हुए हैं, संवाददाता पवन शर्मा भी मेरे साथ जुड़े हुए हैं। अखिलेश, सबसे पहले मैं आपका रुख करना चाहूंगी, आप वहां पे मौजूद हैं और अब ज्यादा वक्त नहीं है, 11 बजे से कार्यक्रम शुरू होना है, इसका शुभारंभ राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद करेंगे। आपसे वहां का अपडेट ले लूं, ताज़ा हलचलें कैसी हैं, गणमान्य जो लोग हैं उनका आना शुरू हो चुका है, कार्यक्रम को लेकर क्या तैयारियां वहां पर?
आ, निश्चित तौर पे अमृता, जिस तरीके का कार्यक्रम यहाँ रखा गया है, कह सकते हैं कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बीच में अभी भी हम हैं और इसीलिए सारे एहतियात बरते जा रहे हैं ताकि किसी तरह से किसी को असुविधा नहीं हो। और जैसा कि आपको पता है कि तकरीबन 11 बजे राष्ट्रपति का प्रवेश होगा और ग्यारह बज के पाँच मिनट से शुरू होगा सारा कार्यक्रम।
हम्म।
ग्यारह बज के पाँच मिनट पे अधीर रंजन चौधरी जो पीएसी के अध्यक्ष हैं और कांग्रेस जो सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है Lok Sabha में उसके भी नेता हैं, तो उनका भाषण से शुरू होगा और उसके बाद Om Birla जो स्पीकर है उनका भाषण होगा।
हम्म। जी।
उसके बाद जो उपराष्ट्रपति और Rajya Sabha के चेयरमैन हैं वेंकैया नायडू, उनका भाषण होगा। और उसके बाद राष्ट्रपति दो एग्जीबिशन का एक जो कमेमोरेटिव जो प्रतीक चिन्ह है इस पीएसी का, उसका रिलीज करेंगे।
जी।
और उसके बाद वे जो पूरी यात्रा है पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के, उस यात्रा पर जो एक एग्जीबिशन बना है उस एग्जीबिशन का भी उद्घाटन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद करेंगे। उसके बाद राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का भाषण होगा और उसके बाद दो थीमेटिक जो है, दो विचारणीय मुद्दे जो हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के कि क्या चैलेंजेज है और क्या इसका भविष्य हो सकता है, इस पे चर्चा होगी और उसके बाद उसका क्या योगदान है उस पर भी चर्चा होगी।
जी।
तो आज का कार्यक्रम अगर मैं कहूँ तो इतना कार्यक्रम है। और इसमें अगर बुलाए गए अतिथियों की बात करें तो जो पूरे Rajya Sabha Lok Sabha के जो सदस्य हैं वो सारे इसमें आमंत्रित हैं। इसके अलावा जो विभिन्न राज्यों से chairman, speaker, deputy chairman, deputy speaker को मिला के तकरीबन 60 के करीब प्रतिनिधि विभिन्न राज्यों से आ रहे हैं। अगर मैं बताऊं तो कई देशों के राजदूत यहाँ आने वाले हैं और बावन देशों के लोगों को निमंत्रण दिया गया था। हालांकि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक की वजह से शायद सभी नहीं आ पाएंगे, लेकिन बावन देशों को हमने निमंत्रण दिया था। उनके कितने प्रतिनिधि आ पाते हैं या देखने वाली बात होगी। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि पीएसी की जो आज जो व्यवस्था की गई है उस व्यवस्था में यह भी है कि देश का जो प्रतिनिधि हो, विभिन्न राज्यों के जो प्रतिनिधि हों, Lok Sabha और Rajya Sabha के जो सांसद हैं उनके, और उसके अलावा विदेश में भी जो हमारा जो दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है वहाँ तक भी पीएसी के योगदान के बारे में, पीएसी की संरचना के बारे में और किस तरीके से सफलतापूर्वक पीएसी ने 100 साल की यात्रा पूरी की है और भारत के लोकतंत्र को मजबूत बनाने में और भारत के लोकतंत्र पर विश्वास पैदा करने में ये वो पब्लिक अकाउंट कमेटी या लोक लेखा समिति है, इसकी क्या भूमिका रही है, इसको लोगों को बताने के लिए आज की ये पूरी व्यवस्था की गई है।
जी। जी। जी।
अमृता
बिल्कुल अखिलेश, बहुत ही महत्वपूर्ण कार्यक्रम है आज का। और जैसा कि आपने बताया कि ना सिर्फ लोक लेखा समिति के सदस्य राज्यों से भी बहुत सारे प्रतिनिधि आ रहे हैं, उसके अलावा विदेशों से भी बहुत सारे प्रतिनिधि और गणमान्य लोग आ रहे हैं। और भारत सबसे बड़ा लोकतंत्र और यहाँ की जो संसदीय परंपराएं हैं, जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है। और अभी कुछ देर पहले अखिलेश मेरी बात हो रही थी जगदम्बिका पाल जी से, उन्होंने भी कहा कि दरअसल अब विदेशों से वहां से अनुसरण किया जा रहा है कि भारत में किस तरीके से जो व्यवस्था की गई है, जनता की गाड़ी कमाई के पैसे पर जो पैनी नज़र रखने की जो व्यवस्था है, जो इतनी पारदर्शी है और इतनी महत्वपूर्ण है, जिस तरीके से ये जवाबदेही सुनिश्चित की है, उससे प्रेरणा ले रहे हैं कहीं ना कहीं विदेशी प्रतिनिधि, और आज उनको आमंत्रित भी किया गया है। ये एक बहुत बड़ा उद्देश्य भी सुनिश्चित करता है।
अमृता, देखिए जिस तरीके के विविधताओं से भरा हमारा देश है और एक जो बहुदलीय लोकतंत्र है, यह एक बहुत बड़ी चुनौती होती है किसी भी देश के लिए कि इस तरह की विविधताओं को कैसे आप संतुलित करते हैं और किस तरह से जो कॉम्पिटिटिव, जो प्रतियोगी बहुदलीय लोकतंत्र होता है, उस तरीके उसमें किस तरह से लोकतंत्र को न सिर्फ आप जारी रखते हैं बल्कि कैसे उसे मजबूत बनाते हैं। तो यह एक बहुत बड़ी संकल्पना थी हमारे संविधान निर्माताओं की कि किस तरीके से इसे बांधा जाएगा और इसीलिए धीरे धीरे करके देखते हैं कि लोकतंत्र को मजबूत करने के जितने तरीके हो सकते हैं और उन तरीकों में एक बहुत ही महत्वपूर्ण तरीका यह अपनाया गया कि लोक लेखा को देखने का काम विपक्ष के किसी नेता को दिया जाए ताकि वह ज़्यादा क्रिटिकल तरीके से, आप जानती हैं कि जब कॉम्पिटिटिव लोकतंत्र होता है, प्रतियोगी जब राजनीति चलती है, उसमें विपक्ष काफ़ी पैनी दृष्टि रखता है सरकार के खर्च पे, और जो वो जो होता है, और हालांकि उसमें सांसद दोनों पक्ष के होते हैं, लेकिन एक जो महत्वपूर्ण नेतृत्व की भूमिका होती है, इसीलिए दिया गया कि विपक्ष के किसी नेता को दिया जाए।
जी। जी।
तो दुनिया के किसी भी लोकतंत्र के लिए यह एक अहम कह सकते हैं कि एक सीख हो सकती है कि कैसे आप लोकतंत्र में विपक्षी दल को शामिल करते हैं ताकि वह आपके काम को बिल्कुल पैनी नज़र से रखे, ताकि आपको जो पैसा दिया गया है संसद के द्वारा उस पैसे को खर्च आप उसी मानदंड के अंदर कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
एक बहुत बहुत बड़ा एक रिकमेंडेशन होता है जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है और उसी के दायरे में वो सोचता है। तो पूरी दुनिया में, जैसे मैंने कई देशों के राजनीतिज्ञों से बात करने का मुझे जब भी अवसर मिला है या वहाँ के जो रणनीतिकार हैं या वहाँ के राजदूत हैं, तो बार बार वे कहते हैं कि जब भी हमारे लोकतंत्र में अगर कोई अड़चने आती है, कोई वैचारिक मुद्दे उठते हैं, तो हम भारत की तरफ देखते हैं कि भारत ने इस मुद्दे का हल कैसे निकाला, क्योंकि भारत में इतनी विविधताएं हैं, उन विविधताओं में कैसे हम नेविगेट करते हैं, कैसे हम उसके बीच में चल के और उसका एक हल निकालते हैं जो एक सर्वमान्य हल हो जाता है, जिसको कि लोक संसद से अनुमति मिलती है, उसके बाद न्यायपालिका भी, भी उसी के दायरे में काम करता है।
बिल्कुल। जी अखिलेश।
तो इस तरीके से निश्चित तौर पे एक बहुत बड़ा पीएसी जो है बहुत बड़ा एक अवसर देता है पूरी दुनिया को हमारे संविधान से, हमारे लोकतांत्रिक स्ट्रक्चर से सीखने का।
जी। जी अखिलेश। जी अखिलेश, आपने थोड़ी देर पहले बताया कि आज किन किन इस कार्यक्रम में किन किन अहम मुद्दों पर भी बात होगी, किस तरीके से कार्यक्रम आगे बढ़ेगा, किन चीज़ों को उठाया जा सकता है।
अमृता,
अभी थोड़ी देर पहले स्टूडियो में जब चर्चा हो रही थी जगदम्बिका पाल जी से और ज्ञानचंद गुप्ता जी से, एक महत्वपूर्ण प्रश्न कह लीजिए या फिर एक पॉइंट, एक मुद्दा उठकर आया कि पीएसी जो कि इतनी जवाबदेह है, इतना महत्वपूर्ण काम है, उसकी भूमिका को भी, उसके इम्पैक्ट को भी हमने पिछले 100 वर्षों में देखा है। क्या अब 100 वर्ष बाद वो समय आ गया है कि इसकी शक्तियों को बढ़ाने में इस पर भी विचार किया जाना जरूरी है कि इसको और एम्पावर किया जाए? क्या आज के इस कार्यक्रम पे में इस पर भी चर्चा होने की उम्मीद है या इस पर भी विचार विमर्श हो सकता है?
निश्चित तौर पे अमृता, जब लोक लेखा समिति के बारे में हम बात कर रहे हैं तो लोक लेखा समिति के पूरे कार्यप्रणाली के क्या सामने क्या चुनौतियां हैं, निश्चित तौर पे उन चुनौतियों पर बात होगी और उसका क्या भविष्य है इसके बारे में भी बात होगी।
हम्म।
और जो चार वैचारिक जो सेशन रखे गए हैं, उन चार वैचारिक सेशनों में इस बात की पूरी तस्दीक की जाएगी कि किस तरीके से लोक लेखा समिति के या तो और एक तो उसकी विश्वसनीयता बढ़ाई जाए, उसके बाद सरकार उसके रिकमेंडेशंस पे कितने काम करते हैं उसकी थोड़ी छानबीन की जाए, और उसके अलावा जो उसके रिकमेंडेशंस को मानने में क्या अड़चनें आती हैं इसके बारे में भी थोड़े विचार किए जाएं। और कल जब मैं अधीर रंजन चौधरी जो पीएससी के अध्यक्ष हैं उनसे बात कर रहा था तो उन्होंने एक बात बताई कि देखिए सत्तर प्रतिशत कम से कम रिकमेंडेशन सरकार मानती है और 80 प्रतिशत से भी ज़्यादा कई बार हो जाता है।
जी।
तो मानने की बाध्यता नहीं होने के बावजूद अगर सरकार 70 से 80 प्रतिशत निश्चित तौर पे अगर पीएसी के रिकमेंडेशन को मान रही है तो आप मतलब आप समझ लीजिए कि पीएससी पीएससी की भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण है और उसकी विश्वसनीयता बहुत ही आ, सरकार मानती है।
जी। जी।
सरकार के सामने हालांकि ये बाध्यता नहीं होती। तो इस मामले में कह सकते हैं कि इस विश्वसनीयता को और इस योगदान को किस तरीके से और मजबूत बनाया जाए और किस तरीके से सरकार और पीएसी और सीएजी दोनों को इस तरीके से समन्वय किया जाए ताकि जो फंड दिया जाता है, जो बजट पास होता है और विभिन्न मदों में जो पैसा दिया जाता है सरकार को, उसका पूरी तरह से छानबीन हो सके और पूरी तरह से उपयोग हो सके।
हम्म। जी।
इस बात को मजबूत कर, इस बात को स्थापित करने के लिए इसी तौर पे इन चारों जो थीमेटिक सेशन है चर्चा होगी। अमृता।
बिल्कुल अखिलेश, सुमन, आप हमारे साथ बने रहिए। कुछ ही पलों में जो कार्यक्रम है आज का मुख्य कार्यक्रम लोक लेखा समिति के 100 वर्ष पूरा होने के मौके पर संसद भवन के केंद्रीय कक्ष से उसका आगाज होगा। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद इस कार्यक्रम की शुरुआत करेंगे। दो दिवसीय ये कार्यक्रम है आज और कल। कल इसका समापन होगा 5 दिसंबर को। अखिलेश हमारे साथ बने हुए लगातार और मेरे दूसरे सहयोगी पवन शर्मा भी थोड़ी देर बाद मेरे साथ जुड़ेंगे। पीएसी की जब हम बात कर रहे हैं, जो इसकी संरचना रही है, एक महत्वपूर्ण जो पड़ाव आया उन्नीस सौ सड़सठ में, पीएसी का अध्यक्ष सत्तारूढ़ दल से होता था उन्नीस सौ सड़सठ तक, लेकिन उन्नीस सौ सड़सठ के बाद ये परंपरा बदली और इसके बाद लोक लेखा समिति का जो अध्यक्ष है वो हमेशा विपक्ष से चुना जाता रहा। विपक्षी दलों की राय से ही Lok Sabha अध्यक्ष लोक लेखा समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति करते हैं। सरकार के खर्चों पर नजर रखने वाली समिति का अध्यक्ष विपक्ष से होना इस लोकतांत्रिक देश में एक बड़ा संदेश देती है। और जब हम लगातार बात कर रहे हैं आज 100 वर्ष पूरा होने के मौके पर उन माइलस्टोन की जो लेख लोक लेखा समिति ने स्थापित किए हैं, टू जी घोटाले की जांच और इसके गंभीर राजनीतिक परिणाम की बात हो या उन्नीस सौ अट्ठावन में जवाहरलाल नेहरू की सरकार के ज़माने में एलआईसी के एक विवादित निवेश के मामले की बात हो और इस समिति की जो रिपोर्ट आई थी उससे काफ़ी हंगामा हुआ था, जिसके चलते तत्कालीन वित्त मंत्री टीटी कृष्णमाचारी को अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा था। ऐसे में ये कुछ ऐसे उदाहरण जो इस बात की तस्दीक करते हैं कि समिति की रिपोर्ट शासन, प्रशासन और सरकार पर एक बड़ा असर डालती है। जरूर जो उसकी कुछ सीमाएं या चुनौतियां इस वर्तमान समय में भी, यानी कि 100 वर्ष पूरा होने के बाद भी अगर महसूस की जा रही है तो आज वो वक्त है कि इस पर भी चर्चा की जाए और इसको और एम्पावर करने के रास्तों को तलाशा जाए। और मेरे सहयोगी पवन शर्मा संसद भवन परिसर से मेरे साथ जुड़ गए हैं। पवन, हम लगातार बात कर रहे हैं, कार्यक्रम बस कुछ ही पलों में शुरू होने वाला है, पीएसी की भूमिका, उसके रोल, उसकी चुनौतियों पर भी। तो जब हम चुनौतियों की बात करें तो उसको एम्पावर करने के लिए वो रास्ते तलाशने होंगे। जो दो दिवसीय ये कार्यक्रम है, जाहिर तौर पे हम ये मान के चल रहे हैं कि उस पर, उन कार्यक्रम में इस पर भी मंथन होगा कि किन रास्तों को तलाशा जाए ताकि पीएसी को और एम्पावर किया जाए और इस पर जो बढ़ता हुआ लोड है उसको कम करके इसकी जो कार्यशक्ति है उसे और बढ़ाया जाए।
अमृता, जाहिर तौर पे जैसे आपने बात की, हमारे लोकतंत्र की एक खूबसूरती है कि जो पीएसी का अध्यक्ष होता है वो विपक्षी पार्टी का होता है और ये परंपरा अब से नहीं उन्नीस सौ सतासठ से चली आ रही है। एक खास बात जो और मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो वित्त मंत्री होते हैं देश के, वो इसके सदस्य नहीं होते और कोई भी मंत्री, कोई भी कैबिनेट मंत्री भी इसका सदस्य नहीं होता।
हम्म। जी। बिल्कुल।
तो ये ये बड़ी बात है कि जो सत्तारूढ़ दल है वो जो और जो विपक्ष की पार्टी है, जो उसका खर्चा है सरकार का, उसके ऊपर नज़र जो है वो विपक्षी पार्टी का एक सदस्य जो पीएसी का अध्यक्ष होता है वो नज़र रखता है। तो जाहिर तौर पे हमारे लोकतंत्र में जो पक्ष और विपक्ष से जो लोकतंत्र मजबूत होता है उसका सबसे सुंदर उदाहरण है।
जी।
जहाँ तक आपने चुनौतियों की बात करी, आज जो चार, आज और कल चार और पाँच तारीख को जो सेशन होने वाले हैं अमृता, उसमें पहला है functioning of PAC in present times, वर्तमान समय में जो लोड बढ़ा है उसके ऊपर इस इस सत्र में जो चर्चा होनी है।
हम्म।
Implementation of recommendation of PAC, adherence to timelines and mechanism of strict compliance, कि जो भी सिफारिशें हो उसका स्ट्रिक्ट कॉम्प्लाइंस है, वो उसको दिखे, होता हुआ दिखे, देश की जनता वो दिखे कि जो ये समिति कहती है उसके ऊपर काम होता है और वो टाइम फ्रेम में हो, इसके ऊपर एक एक थीमेटिक सेशन है।
ji. जी। हम्म।
ये ये बड़ी बात है। और जो सेशन इसमें रखा गया है PAC as a development partner, देश के विकास में, राष्ट्र निर्माण में पीएसी की भूमिका हो और जो पैसा खर्च हो रहा हो वो उसकी एक एक पाई जो है, टैक्स पेयर का एक एक पाई जो है वो देश के निर्माण में सही जगह पे सही ढंग से खर्च हो, ये सुनिश्चित करना पीएसी का काम है और इसके ऊपर भी थीमेटिक सेशन है अमृता।
जी।
और चौथा जो है कि इम्पैक्ट हो, इसका पीएसी का इम्पैक्ट हो, जो चीज़ें हैं उसका सरकार के ऊपर।
जी। बिल्कुल पवन, माफ कीजिएगा इस वक्त मैं आपको रोकना चाहूंगी और आपसे दोबारा मुखातिब होंगी, लेकिन ये जो सीधी तस्वीरें आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये संसद भवन परिसर के केंद्रीय कक्ष से सीधी तस्वीरें आ रही हैं और कार्यक्रम का आगाज जो है वो कुछ ही पलों में होने वाला है।
जी
राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद इसका शुभारंभ करेंगे। तमाम गणमान्य अतिथि वहां पर एक एक करके पहुंच रहे हैं और बहुत ही महत्वपूर्ण आज का दिन, लोक लेखा समिति जो कि जनता की गाढ़ी कमाई उसके पैसों पर एक जवाबदेही सुनिश्चित करती है, उसकी पैनी नज़र होती है, एक बड़ा, बड़ी जिम्मेदारी, एक बड़ा काम इस लोक लेखा समिति का रहा है और 100 वर्षों का जो एक सफलतम इतिहास इसने रचा है, आज उसकी समीक्षा करने का भी दिन है। कहीं ना कहीं लोक लेखा समिति की भूमिका को, उसकी महत्वपूर्ण भूमिका को आ, आज फिर से एक बार परिभाषित करने का भी दिन है। और ये सीधी तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। पवन शर्मा मेरे साथ मौजूद हैं, पवन शर्मा से भी इस वक्त का ताज़ा अपडेट ले लेते हैं। पवन, जो तस्वीरों में हम देख पा रहे हैं कि अब चहल पहल जो है वो केंद्रीय कक्ष में शुरू हो चुकी है। कुछ ही पलों में राष्ट्रपति का भी आगमन होगा जो कि आज के कार्यक्रम का आगाज करेंगे। क्या कुछ चल रहा है वहां पर, किस तरह की हलचलें इस वक्त दिखाई दे रही हैं?
अमृता, पीएसी का सौवां वर्ष शताब्दी समारोह बड़े अच्छे तरीके से मनाया जा रहा है।
हम्म।
हालांकि कोरोना काल में ये चीज़ हो रही है तो थोड़ी सी चीज़ें हैं, समस्याएं हैं, बहुत लोग नहीं आमंत्रण दिया गया है, पर बहुत लोगों की प्रेजेंस नहीं रहेगी इसमें कोरोना के कारण।
हम्म।
पर ये अभी थोड़ी देर में, जैसे आप तस्वीरों में हम देख पा रहे हैं कि थोड़ी देर में राष्ट्रपति आएंगे और उपराष्ट्रपति महोदय भी यहाँ पहुँचेंगे। ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर जो है ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर जो पीएसी के अध्यक्ष हैं Adhir Ranjan Chowdhury, leader of opposition भी हैं, Lok Sabha में कांग्रेस संसदीय दल के नेता भी हैं, वो पीएसी के अध्यक्ष हैं।
हम्म।
उनका सबसे पहले जो है वो भाषण रहेगा, स्वागत भाषण रहेगा, वो सबसे पहले बोलेंगे। उसके बाद Lok Sabha अध्यक्ष Om Birla जी का संबोधन है। उसके बाद Rajya Sabha के सभापति और उपराष्ट्रपति जो हैं वेंकैया नायडू, उनका उनका संबोधन रहेगा।
जी।
और उसके बाद जो हमारे पास शेड्यूल आया है मिनट टू मिनट है।
जी बिल्कुल पवन, आपको रोकना चाहेंगे।
जी
तस्वीरों में आप देख सकते हैं उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू का आगमन हो चुका है। Lok Sabha के अध्यक्ष Om Birla उनको रिसीव करते हुए और इस तरीके से एक एक करके गणमान्य अतिथियों का आगमन हो रहा है। संसद के केंद्रीय कक्ष में कुछ ही पलों में राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद का आगमन होगा, जिनके हाथों आज के कार्यक्रम का शुभारंभ होना है। और उसके बाद अब इंतजार होता हुआ राष्ट्रपति महोदय का। आज का बेहद महत्वपूर्ण दिन। तस्वीरें आपके सामने हैं, सीधी तस्वीरें आप देख सकते हैं संसद भवन परिसर से, जहां पर Lok Sabha अध्यक्ष Om Birla वहां पर मौजूद हैं, प्रतीक्षा में हैं राष्ट्रपति महोदय की, और साथ ही उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू भी इस वक्त वहां पे मौजूद हैं और इंतजार है राष्ट्रपति के आगमन का। सीधी तस्वीरें आपके सामने हैं, आप देख सकते हैं संसद भवन परिसर से ये सीधी तस्वीरें। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के आगमन का इंतजार और उसके बाद कार्यक्रम का होगा आगाज। मेरे सहयोगी पवन मेरे साथ लगातार जुड़े हुए हैं। पवन, तस्वीरों में हम देख सकते हैं Lok Sabha अध्यक्ष वहां पर मौजूद हैं, उपराष्ट्रपति भी वहां पे मौजूद हैं, राष्ट्रपति के आगमन का इंतजार है, यानी कि सारी तैयारियां जो हैं वो मुकम्मल हो चुकी हैं और बस जैसे ही आगमन होगा राष्ट्रपति का उसके बाद कार्यक्रम का होगा आगाज। कुछ और अपडेट जो आप देना चाहें?
अमृता, ये प्रोटोकॉल रहता है कि स्पीकर जो हैं वो मौजूद हैं और बाकी भी लोग यहाँ पे मौजूद हैं, तो उपराष्ट्रपति महोदय पहुँच चुके हैं, तो अब राष्ट्रपति पहुँचेंगे। प्रोटोकॉल के हिसाब से सभी लोग कार्यक्रम में जो आज मौजूद रहने वाले हैं वो पहुँचेंगे और सबका आगमन हो रहा है। जो जितने भी गणमान्य लोग हैं, डिग्निटरीज़ हैं, वो पहुँच रही हैं। ऐतिहासिक कार्यक्रम है, सौ वर्ष पूरे हो रहे हैं लोक लेखा समिति के, अपने आप में ये महत्वपूर्ण है और देश के विकास में, योगदान में, राष्ट्र निर्माण में इस समिति का बहुत योगदान है।
जी। हम्म।
और जहाँ तक बात करिए हमारे जो लोकतंत्र की खूबसूरती है कि आजकल वर्तमान में जब नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं तो विपक्ष की तरफ से अधीर रंजन चौधरी इस वक्त पीएसी के अध्यक्ष हैं। उससे पहले जो हैं मल्लिकार्जुन खड़गे रह चुके हैं, के वी थॉमस रह चुके हैं। 2014 से अगर हम अब तक की बात करें पिछले सात वर्षों में, तो विपक्ष की तरफ से मल्लिकार्जुन खड़गे, के वी थॉमस और अधीर रंजन चौधरी, और जब यूपीए की सरकार थी उस वक्त मुरली मनोहर जोशी काफ़ी चार साल लगातार वो रहे। उससे पहले भी वो पीएसी के अध्यक्ष रहे हैं बीजेपी की तरफ से। गोपीनाथ मुंडे इस, इस समिति में रह चुके हैं, वी के मल्होत्रा, विजय कुमार मल्होत्रा इसमें रह चुके हैं, राम नाईक इसमें रह चुके हैं, और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी भी पीएसी के पीएसी के दो बार अध्यक्ष रह चुके हैं अमृता।
जी।
तो ये हमारे लोकतंत्र की खूबसूरती है कि पक्ष और विपक्ष जो है दोनों जो है संसद में हमारे देश में दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और उसको मजबूती प्रदान करता है।
जी।
और ये नज़ीर है पूरी दुनिया के लिए कि भारत में जो विपक्ष का नेता, विपक्ष का एक नेता जो है वो जो सरकार का खर्चा है उस पे उसका नज़र रखता है।
नजर रखता है, बिल्कुल।
तो ये अपने आप में अपने आप में बड़ी बात है। और उसमें जो सदस्य भी होते हैं, जैसा मैंने जिक्र किया और बाकी लोगों ने भी कहा कि एक एक बात जो जगदम्बिका पाल जी ने कही थी कि उन्नीस सौ अट्ठावन में जब एलआईसी में निवेश हुआ था तब नेहरू वहाँ इस्तीफा देना पड़ा था उस वक्त के वित्त मंत्री को। तो देखिए कितनी बड़ी खूबसूरती है। अभी भी जब वित्तीय अनियमितताएं जब भी सामने आती हैं बड़े स्तर पे, चाहे टू जी स्पेक्ट्रम की बात हो या बाकी कॉमनवेल्थ उस, उस दौरान की बातें हो या अभी राफेल पे हो, तो विपक्ष कोई भी, ये समिति इतनी पावरफुल है कि किसी को भी बुला सकती है, किसी से भी पूछ सकती है।
हम्म।
तो और वित्तीय अनियमितता अनियमितता अगर होती है उसके बारे में बिल्कुल जो भी तथ्य जानना चाहती है, जिससे भी पूछना चाहती है उसको वो ये समिति बुला सकती है। तो ये अपने आप में पावरफुल समिति है संसद की।
जी।
और खूबसूरती ये है कि पक्ष और विपक्ष सभी सदस्य इसमें होते हैं और इसमें इसमें कोई भी ये नहीं है कि सिर्फ जो सत्ता पक्ष है उसकी सुनी जाती है, ऐसा कुछ भी नहीं है। सभी लोग, सभी पार्टियों के लोग इसमें मौजूद होते हैं। तो स्वस्थ लोकतंत्र का ये एक सबसे बड़ा उदाहरण है।
बिल्कुल, स्वस्थ लोकतंत्र का एक बहुत ही बेहतरीन उदाहरण है लोक लेखा समिति पवन। और जिस तरीके से जो लोकतांत्रिक व्यवस्था है दरअसल उसकी बहुत ही खूबसूरती बयां करती है ये समिति। जैसा कि उन्नीस सौ सड़सठ के बाद हम देख रहे हैं कि लगातार इस समिति का जो अध्यक्ष है वो विपक्ष की ओर से रहा है। विपक्ष की दलों की राय से ही इस समिति के अध्यक्ष की नियुक्ति होती रही है और ये इसकी खूबसूरती है, बहुत बड़ी स्वस्थ लोकतांत्रिक परंपरा की एक खूबसूरती है पवन। और लोक लेखा समिति के 100 वर्षों के इतिहास की हम लगातार बात कर रहे हैं, इसकी भूमिका की बात कर रहे हैं, इसको एम्पावर करने की बात कर रहे हैं। और पवन, आज वो ऐतिहासिक दिन भी है और एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन भी है कि जब हम इसकी समीक्षा करेंगे तो इन सारे पहलुओं पर विस्तार से बातचीत करेंगे।
बिल्कुल जाहिर तौर पे जैसे मैं अभी आपसे आपसे बात कर रहा था कि जो सेशन होने वाले हैं अमृता, इसमें आज और कल जो दो चार सेशन होने वाले, दो आज हैं और दो कल हैं, तो उसकी उसकी जो चीज़ें हैं उसमें बिल्कुल स्पष्ट है कि उसका जो टॉपिक रखा गया है थीमेटिक सेशन का, उसमें है impact of PAC ensuring citizens right to due process and value of tax payers money.
हम्म।
इस देश का जो करदाता है उसकी जो पाई पाई है उसके बारे में वो सही जगह खर्च हो और सही मायनों में खर्च हो, तो ये जो उस, उसका इम्पैक्ट जो है पीएसी का, वो जो रिकमेंडेशंस आती हैं जो पीएसी ने कही है उसके बारे में ये हो सुनिश्चित किया जाए कि जो पाई पाई वो सही खर्च हो, और अगर उसमें कोई भी अनियमितता कहीं भी हो तो ये समिति किसी को भी बुलाती है, इसके ऊपर भी चर्चा की जाएगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
और जो वर्तमान परिस्थितियों में जो इसमें बदलने वाली बातें हैं वही टॉपिक है आज अमृता पहला कि functioning of PAC in present times, challenges and way forward, realigning PAC's approach, collecting information from non-governmental sources and assessing outcomes of programs, schemes and projects.
जी।
तो सभी जितने भी राज्य स्तर पे या जो केंद्र सरकार के स्तर पे जो जो भी कार्यक्रम चल रहे हैं उन पे जो पैसा आवंटित किया जाता है, जो सारी चीज़ें किया जाती है, उस पर नज़र रखने का काम पीएसी का है। जो सीएजी है वो रिपोर्ट हर साल देती है, और ये समिति हम सभी जानते हैं कि एक साल में इस समिति का पुनर्गठन होता है, नए सदस्य इसमें शामिल होते हैं।
बिल्कुल।
तो जो इस देश के जो चीज़ें, तीन चीज़ें जो मैं कह रहा था कि भ्रष्टाचार और जो अपव्यय और मितव्ययता, ये तीन फोकस पॉइंट रहता है पीएसी के एजेंडे में हमेशा कि क्या कहीं भ्रष्टाचार तो नहीं हो रहा है जो देश में योजनाएं चल रही हैं, क्या उसमें अपव्यय तो नहीं हो रहा है, और अगर वो कम खर्च में हो सकता था तो उसके ऊपर भी नजर रहती है, क्योंकि टैक्स पेयर का जो पाई पाई है, एक एक पैसा है, वो बहुत महत्वपूर्ण है देश के विकास में।
बिल्कुल पवन। हम्म। जी। बिल्कुल पवन, सीधी तस्वीरें आप टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं। राष्ट्रपति महोदय के आगमन का इंतजार होता हुआ और कुछ ही पलों में कार्यक्रम का होगा आगाज। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के हाथों से इस कार्यक्रम का शुभारंभ। दो दिवसीय ये कार्यक्रम संसद की लोक लेखा समिति के 100 वर्ष पूरा होने के मौके पर। संसद का एक निकाय के रूप में सरकार और उसके द्वारा किए गए कामों के सभी पहलुओं पर प्रभावी नियंत्रण पूरी तरह से नहीं हो सकता और समितियों के जरिए ही ये व्यवस्था की गई कि विधायिका के प्रति प्रशासनिक उत्तरदायित्व रहे और यही हमारी राजनीतिक व्यवस्था की कसौटी रहा है। इसलिए लोक लेखा समिति को हमारी समिति प्रणाली में एक बहुत ही महत्वपूर्ण और उच्च स्थान प्राप्त है। लोक लेखा समिति की जो संरचना है वो भी अपने आप में बहुत ही बेहद महत्वपूर्ण है। 22 सदस्य होते हैं इसके। इसका गठन 1921 में हुआ था, यानी कि आज से ठीक 100 वर्ष पूर्व, और इसलिए आज हम मना रहे हैं इसका शताब्दी वर्ष। लोक लेखा समिति में दोनों सदनों के सदस्य हैं, ये इसकी बहुत बड़ी खूबसूरती है। Lok Sabha से पंद्रह सदस्य हैं, जबकि Rajya Sabha से सात सदस्य होते हैं। और इसकी एक और जो बहुत बड़ी खूबसूरती है, जिसकी चर्चा पवन शर्मा ने भी की और इससे पहले भी हमने अपने मेहमानों से की थी कि साल उन्नीस सौ सड़सठ तक सत्तारूढ़ दल से रहा इसका अध्यक्ष, लेकिन पीएसी अध्यक्ष उन्नीस सौ सड़सठ के बाद से विपक्ष की ओर से चुना जाने लगा और ये परंपरा उसके बाद बनी। वर्तमान में अधीर रंजन चौधरी पीएसी के अध्यक्ष हैं। कैग के वार्षिक प्रतिवेदनों की जो जांच है पीएसी का प्रमुख काम है और सरकार जो धन आवंटित करती है उसका उपयोग कैसे होता है, पीएसी की इस पर पैनी नजर होती है। विपक्षी दलों की राय से ही इसके अध्यक्ष की नियुक्ति होना, ये तमाम जो चीजें हैं वो इसकी इंपॉर्टेंस को भी दर्शाती हैं और लोकतांत्रिक परंपरा जो है, जो खूबसूरती है, उसको भी कहीं ना कहीं रेखांकित करती हैं। आपको बता दें, एक संरचना में भी बीच में एक फेरबदल हुआ था। उन्नीस सौ चौवन पचपन में पहले समिति में Lok Sabha से पंद्रह सदस्य ही हुआ करते थे, लेकिन उन्नीस सौ चौवन पचपन से Rajya Sabha के सदस्य भी इसमें शामिल हो गए। उसके बाद से इसका आकार और बढ़ा, बाईस सदस्य वर्तमान में है। लेकिन थोड़ी ही देर पहले जब मैं चर्चा कर रही थी, जगदम्बिका पाल जो कि सांसद हैं Lok Sabha से और वर्तमान में लोक लेखा समिति के सदस्य भी हैं, उन्होंने ये बात कही कि जिस तरीके से देश का आकार बढ़ा है पिछले सौ वर्षों में या उन्नीस सौ चौवन पचपन के बाद भी जब बाईस सदस्य थे, जिस तरह से काम बढ़ा है, एक एक बोझ, एक वर्कलोड समिति कहीं ना कहीं महसूस करती है और इस आज सौ वर्ष पूरा होने के मौके पर यह ज़रूरत महसूस की जा रही है कि इस वर्कलोड को कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया जाए। हालांकि इसमें सब कैटेगरी, सब समितियां बना रखी हैं, बावजूद इसके ताकि फंक्शन जो है वो बहुत ही स्मूथ तरीके से चल सके, क्योंकि बहुत बड़ी, बहुत ही महत्वपूर्ण जवाबदेही और जिम्मेदारी जो है इस समिति के कंधों पर है। तो जगदम्बिका पाल जी ने अपने वक्तव्य में ये बात रखी आज चर्चा के दौरान कि वर्कलोड को लेकर भी विचार करने की ज़रूरत है कि किस तरीके से फंक्शन को स्मूथ करने के लिए, स्ट्रेंथ करने के लिए इसकी जो आकार है क्या उसे भी बढ़ाए जाने की ज़रूरत है, इस पर भी आज चर्चा हो सकती है। तमाम अहम मुद्दे हैं, पवन शर्मा लगातार बता रहे थे कि आज किन किन अहम मुद्दों पर चर्चा होगी कार्यक्रम में। बस कुछ ही पलों का इंतजार, कार्यक्रम का जो वक्त है वो ठीक ग्यारह बज के पाँच मिनट निर्धारित किया गया है, जब इस कार्यक्रम का विधिवत शुभारंभ होगा। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के हाथों उनका आगमन बस अब कुछ ही पलों में होने वाला है। इंतजार है, सीधी तस्वीरें आप देख सकते हैं। Lok Sabha अध्यक्ष Om Birla वहां पे मौजूद हैं, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू मौजूद हैं, साथ ही तमाम गणमान्य लोग वहां पर मौजूद हैं। राष्ट्रपति के आगमन का।